Next question. Question says a constant force uh, F is equal to mg by 2 is applied on the block of mass m1 as shown in the figure. The string uh, and the pulleys are light and surface of the table is smooth. हमें बताना है एक्सेलेरेशन क्या होएगा, आपका मास m1 का एक्सेलेरेशन बताना है। नाउ सिनेरियो ये है कि ये आपकी टेबल, उस टेबल पे आपका एक मास m1, यहाँ पे आपकी पुली, यहाँ पे आपका मास m2 और यहाँ पे आपने कांस्टेंट फोर्स लगा रखा है, इसकी वैल्यू दी हुई है एम जी बाई टू, ये आपको आ, ये फोर्स दिया हुआ है। नाउ इस केस में हमें बताना है एक्सेलेरेशन क्या होएगा। नाउ लेट अस कंसिडर कि ये आपके सारे ब्लॉक नीचे जा रहे हैं, ठीक है, नीचे एज इन ये राइट साइड में जा रहे हैं तो ये नीचे जा रहा है, इधर जा रहा है। सो ये आपने सिस्टम का एक्सेलेरेशन मान लिया। अगर हमने ये एक्सेलेरेशन माना है और ए की वैल्यू नेगेटिव आ गई, इसका मतलब है कि ओहो इधर ना जाके इधर जा रहा है, दैट्स इट, उससे ज़्यादा और कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। सो अब इन दोनों का अगर हम एफ बी डी बनाएंगे तो सबसे पहले एफ वन का, इसका एम वन का एफ बी डी बना लेते हैं। तो एम वन का एफ बी डी जो आएगा आ, वो हो गया कि इधर तो आपकी अच्छा रस्सी में टेंशन टी मान लेते हैं। सो इधर तो आ गया आपकी टेंशन टी, इधर आ गया आपका एफ और इधर आपका ए एक्सेलेरेशन है और एम वन मास है। तो इसके मतलब ये हम लिख सकते हैं T minus F will be equal to M one A. ये आपकी पहली इक्वेशन बन गई। सेकेंड इक्वेशन जब आप एफ टू, एम टू का एफ बी डी बनाएंगे, सो ये आपका ब्लॉक हो गया एम टू, इसका एफ बी डी बनेगा, नीचे इसमें फोर्स लग रहा है आपका एम टू जी और ऊपर टेंशन और नीचे आपका ए एक्सेलेरेशन से जा रहा है। तो इसकी इक्वेशन लिखी जाएगी M two G minus T, M two G minus T will be equal to M two A. ये आपकी इक्वेशन नंबर टू हो गई। नाउ अगर हम वन और टू दोनों को ऐड कर देंगे तो आपकी टी की सुपारी हो जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये है अगर आपने, हमने अब क्या किया, इक्वेशन नंबर वन उसमें आपने ऐड किया equation number two, so left hand side में आपका बनेगा टी उड़ जाएगा, ये आएगा M two G minus F will be equal to right hand side आएगा M one plus M two multiplied by A. So इसको अगर आप डिवाइड कर देंगे, अच्छा यहाँ पे जो एफ है, एफ की वैल्यू दी हुई है M two G by two, तो यहाँ पे अगर एम इसकी वैल्यू हम इंसर्ट कर देंगे so this will be equal to M two G minus M two G by two will be equal to M one plus M two A, alright. ये आपका M two G by two बचेगा, so which implies A will be equal to M two G divided by twice, और इससे डिवाइड हो जाएगा एम वन प्लस एम टू, ये आपका फाइनल एक्सेलेरेशन की वैल्यू आ गई, ठीक है। So this will be our final answer.